ये दो तस्वीरें देख रहे हैं आप। एक फोटो में ये ऑटो चालक अरविंद केजरीवाल के साथ खाना खाते हुए दिखाई दे रहे हैं और दूसरी फोटो में यही जनाब भगवा रंग में रंगे हुए हैं। मतलब भाई ये है किसकी साइड पर, बताते हैं, दोनों तस्वीरों की कहानी बताते हैं। आप देख रहे हैं News Tak, मैं हूं निधि तनेजा। इस साल के अंत में गुजरात में विधानसभा चुनाव होने हैं और सभी पार्टियां अपना पूरा जोर लगा रही हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से भी अरविंद केजरीवाल समेत कई नेता गुजरात पर ध्यान बनाए हुए हैं। अब 12 सितंबर को अरविंद kejriwal gujarat पहुंचे। यहां पर एक कार्यक्रम में ऑटो चालक विक्रम दत्ताणी ने खुद को अरविंद केजरीवाल का बहुत बड़ा फैन बताते हुए उन्हें अपने घर खाने के लिए इनवाइट कर दिया।
मुझे लेने आओगे मेरे होटल पे अपने ऑटो में?
हाँ, लेने आऊँगा सर।
अब ये खबर सुर्खियों में रही और 12 सितंबर की रात को ही अरविंद केजरीवाल ऑटो में बैठकर विक्रम दत्ताणी के घर पहुंचे। ऑटो में यात्रा करने को लेकर उनकी गुजरात पुलिस से बहस भी हुई थी। तब आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया था कि गुजरात पुलिस ने उन्हें ऑटो चालक के घर खाने पर जाने से रोकने की कोशिश की है। जब विक्रम के घर पहुंचे तो खूब ट्वीट किया गया। विक्रम के घर खाना खाते हुए तस्वीरें सोशल मीडिया पर भी डाली गई। और अब ये तस्वीर देखिए, अब 30 सितंबर को वो ही ऑटो चालक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा में देखा गया तो फिर से सुर्खियां बन गई। सवाल है कि आखिर किसके फैन है विक्रम दत्ताणी? वो खुद कह चुके हैं कि वो अरविंद केजरीवाल के बहुत बड़े फैन हैं और अब दूसरी तरफ कह रहे हैं कि बीजेपी के समर्थक हैं। विक्रम ने जो बातचीत में बताया वो आपको भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंफ्यूज कर देगा। केजरीवाल से मुलाकात पर विक्रम कह रहे हैं कि उन्हें पता ही नहीं था कि वो केजरीवाल की सभा है जिसमें वो जा रहे हैं।
वहाँ पर मेरे को बोला गया था रिक्शा चालक एकता यूनियन की जो मीटिंग रखी हुई है, और सिर्फ यूनियन की मीटिंग है, आम आदमी पार्टी की मुझे कुछ पता नहीं है।
सिर्फ यूनियन की मीटिंग है, आम आदमी पार्टी की।
और वहाँ पर बस वही जो ऑटो चालक की प्रॉब्लम होती है, गैस का भाव बढ़ गया, सब प्रॉब्लम है, दिक्कतें आती है, वही उसकी मीटिंग रखी थी, तो मैं भी गया था। फिर वहाँ जाके मुझे पता चला, तो मैंने जो वीडियो देखा तो उसके जरिए मैंने आमंत्रण किया।
अब जब दत्ताणी जी से पूछा गया कि आपने तो कहा था आप केजरीवाल साहब के बहुत बड़े फैन हैं और अब भगवा, तो आप असल में हैं किसकी तरफ? तो पहले तो जनाब थोड़ा गोल मोल जवाब देने लगे, लेकिन फिर कहा कि मोदी जी ही समझिए क्योंकि वोट तो उन्हीं को ही देंगे।
फैन तो हम सभी, आम नागरिक किसी का भी फैन हो सकता है, कोई भी ले लो, हीरो ले लो, मोदी जी कोई भी ले लो, सबका फैन होते ही है। आम नागरिक कहीं पे भी किसी को भी बोल सकता है।
सिर्फ आप केजरीवाल जी के फैन नहीं है मतलब?
नहीं, मैं सिर्फ केजरीवाल सर का फैन नहीं हूँ, मैं सबका फैन हूँ। जो दुनिया में कुछ भी अच्छा होता है, जो अच्छा करते हैं, सबके फैन हैं हम। तो समर्थन उसमें जो हम वोट जिसको देते हैं उनको ही देंगे।
और जिनको देते आए वही लाए, उन्हीं को ही देंगे हम वोट।
किनको देते आए?
जिनको देते उन्हीं को ही देंगे ना,
तो आपने बीजेपी का टोपी पहनी, बीजेपी के समर्थक।
जिसको बीजेपी ही समझ लो।
अब आप और भाजपा में भी भिड़ंत हो गए कि भाई ये ऑटो चालक हमारी साइड है। दोनों पार्टियां कहने लग गए कि दूसरी पार्टी द्वारा ये पूरा मामला स्क्रिप्ट किया गया है।
ये पूरी केजरीवाल और आपकी मिली हुई चाल ही थी। इन लोगों को कुछ मालूम था नहीं। उन लोगों को पहले से ऐसा करके बुलाया था इधर से कि एक बस ऑटो यूनियन की मीटिंग है, तो उन सबको बुलाया था, तो वो सब गए थे। बाद में उसको स्क्रिप्ट सिखाया गया था कुछ भी कि ऐसा बोलने का है कि अभी बस अपने को आमंत्रण देना है, केजरीवाल अपने घर आएंगे तो अच्छा लगेगा उनको। तो इसने बस अपने भोलेपन में ही बोल दिया, उसको भी मालूम नहीं था कि इससे क्या बवाल होगी और क्या नहीं होगा पूरे गुजरात में। तो उसने न्योता दे दिया। बाद में उसको खुद को पछतावा है कि मैंने ये काम गलत कर दिया। वो पहले से बीजेपी में था, वो खुद बोल रहा है मैं मोदी साहब का फैन हूँ, और इसके हिसाब से वो आज भी मोदी साहब की इतनी बड़ी सभा थी और पहले भी आता था, हमारे साथ ही आता था और आज भी आया था। और इसने पूरी सभा में ऐसा बोला है कि मैं मोदी साहब का बहुत बड़ा फैन हूँ और मैं भाजपा के साथ पहले भी था और आज भी रहूंगा।
आज गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी के पास पिछले 27 साल से कुछ भी ऐसे काम नहीं है वो जनता को गिना सके। इसीलिए इस तरीके के हथकंडे अपना के आम आदमी पार्टी को बदनाम करने की और आम आदमी पार्टी की छवि बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। वो बंदा जिन्होंने मुख्यमंत्री को अपने घर खाना खाने बुलाया था, उन्होंने किस प्रेशर में या किस लालच में आके ये जो किया है, मगर हम पहले से कह रहे थे कि वो हमारा कोई कार्यकर्ता नहीं है और ना ही हमसे पार्टी से जुड़ा हुआ बंदा है। मगर आज एक बात साफ हो गई कि गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी बौखलाहट में है। वो कभी छोटे लोगों के घर, आम आदमी के घर, गरीब के घर कभी नहीं जाने वाले लोग आज उस ऑटो चालक को ढूंढ के अपनी पार्टी को ज्वाइन करवा रहे हैं। ये इस बात का सबूत है कि गुजरात में भाजपा बुरी तरीके से हार रही है। भारतीय जनता पार्टी के पास कोई ऐसा रास्ता नहीं बचा कि वो अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को रोक सके। इसलिए ये सारा जो है ये हथकंडा और नाटक सारे रचे जा रहे हैं।
आपको इस पर क्या लगता है, किसकी स्क्रिप्ट है गुजरात में? कमेंट्स में लिखकर बताएं और देखते रहिए News Tak.